समस्कार दोस्तों भक्ति नगरी यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है आज हम बात करेंगे सपने में बैल देखने का क्या मतलब होता है तो दोस्तों सपने में बैल देखना सुप माना जाता है अगर आपने सपने में बैल देखा है और बैल समान से लदा हुआ है तो यह संपनता का प्रतीक होता है सपने में हल से जुड़ा बैल देखने का मतलब भी सुप माना जाता है सपने में हल से जुड़ा बैल दिखे तो उसका मतलब है कि आपको कहीं से धन की प्राप्ती हो सकती है या फिर व्यापार धन्दे में आपको लाब मिल सकता है अगर सपने में बैल आप पर हमला करता दिखे तो उसका मतलब है कि आपके जीवर में कोई मुश्किल आने वाली है आप पर कोई संकट आने वाला होता है हलांकि अगर आपके घर में बैल है और वह आपको मारने के लिए बार बार आता है और ऐसे में वह भै बनकर आपके सपन में आपके नींद में आता है तो ऐसी अवस्था में इस तरह के सपने देखने पर जातक को कोई फल नहीं मिलता है यानि कोई भी पुरा फल नहीं मिलता है वहीं यदि सपने में बैल को आप अपने पीछे भागते हुए देखते हैं तो इसका मतलब अच्छा माना जाता है सपने में बैल को पीछे भागते देखने का मतलब इस बात का संकेत होता है कि आपके व्यापार, काडोबार या नौकरी में आपको लाब मिलेगा आपको धन की प्राप्ति हो सकती है आपके जीवन में कुछ अच्छा होने वाला होता है किसान को अगर सपने में बेल दिखे तो इसका मतलब है कि आपको खेती में फायदा होगा और किसी अन्य लोगों या किसी वैपारी को सपने में बैल दिखे तो इसका मतलब है कि उसके वैपार धंधे में फैदा होगा सपने में यदि आप पतले या कमजोर बैल को देखते हैं तो यह सपना अनाज महंगा होने की तरफ संकेत देता है यदि आप सपने में मोटे बैल को देखते हैं तो यह अनासस्ता होने का सुचक होता है तो दोस्तों आपको ये जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दे, कमेंट करे और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले चैमाता दी